मध्य रेलवे के महाप्रबंधक रामकरण यादव ने सोमवार को मुंबई मुख्यालय से हुई ऑनलाइन पत्र परिषद में कहा कि मध्य रेलवे में छियानवे हजार उनचालीस अधिकारी कर्मचारी कार्यरत हैं। इनमें से वर्तमान में सत्तर हजार सात सौ अठहत्तर कर्मचारी यानी तिहत्तर दशमलव उनसत्तर प्रतिशत कर्मचारी यूनिफाइड पेंशन स्कीम यूपीएस के दायरे में आ रहे हैं। हालांकि यूपीएस वैकल्पिक है, वे पुरानी या इस नई स्कीम को चुन सकते हैं। यूपीएस से लाखों रेल कर्मचारियों की नाराजगी दूर होने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि अधिकांश कर्मचारी वर्ष 2003-4 के बाद नियुक्त हुए हैं। ऐसे में सभी के ग्रेड अलग-अलग होने से स्थिति स्पष्ट होने में कुछ वक्त लगेगा। इस बारे में केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों का भी इंतजार है। यूपीएस का निर्णय लेने से पूर्व रेलवे की सभी ट्रेड यूनियनों को भरोसे में लिया गया था। इन सभी से सकारात्मक प्रतिक्रिया मिलने पर ही यूपीएस लागू करने का फैसला लिया गया है। इस दौरान nagpur मंडल मुख्यालय में मंडल रेल प्रबंधक मनीष अग्रवाल, एडीआरएम खैरकर व चांदेकर, वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक अमन मित्तल, वरिष्ठ मंडल कार्मिक अधिकारी सांजी जैन आदि उपस्थित थे।
नमस्कार, मैं विवेक होके, मैं nagpur मंडल में वरिष्ठ वित्त प्रबंधक के तौर पर कार्यरत हूँ। जैसा मेरे सहयोगी मैडम ने कहा कि ये long awaited long standing demand थी सभी कर्मचारी तथा यूनियनों की कि ओपीएस के तर्ज पे एक संशोधित स्कीम को लाया जाए। उसी को चलते भारतीय सरकार ने एक नई स्कीम यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लागू किया है। इसकी डिटेल मोडेलिटी अब आ जाएगी कुछ ही दिनों में। जैसे ही माननीय रेल मंत्री ने अपने अभिभाषण में भी इसके रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें कही। उन्होंने कहा है कि ये जो पूरा यूपीएस का एपरेटस है ये पांच पिलर पे डिपेंड है, जिसमें उन्होंने एश्योर्ड पेंशन पहला पिलर बताया है, जिसमें 50% पेंशन जो है आपके लास्ट साल के पूरे एवरेज बेसिक पे पे मिलेगी, जिसके चलते एश्योर्ड फैमिली पेंशन आपको मिलने वाली है। जैसे ही एम्प्लॉय का डेथ होता है तो उसकी जो लास्ट पेंशन ड्रॉ हो रही थी उसके 60% की जो पेंशन है वो उसके परिजनों को मिलेगी। इसमें एश्योर्ड मिनिमम पेंशन का भी जिक्र है, जिससे 10 साल की अगर आपकी मिनिमम सर्विस होती है तो आपको दस हज़ार रुपये प्रति माह की पेंशन मिलती रहेगी और 25 साल के लिए तो एश्योर्ड पेंशन स्कीम है ही। इसी यूपीएस को इंडेक्सेशन और इन्फ्लेशन के साथ भी लिंकअप किया है।
नमस्कार, मेरा नाम सांजी जैन है। मैं nagpur डिवीजन में सीनियर डीपीओ वरिष्ठ मंडल कार्मिक अधिकारी की पोस्ट पे, अ, पोस्टेड हूँ।
जैसा कि आप सब लोगों को पता है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम एक नई स्कीम सरकार की द्वारा सरकार की तरफ से लॉन्च हुई है। ये जो अभी 2004 के बाद जो सरकारी कर्मचारी आ, सरकारी सर्विस में अपॉइंट हुए हैं, उनके लिए ये ऑप्शन रहेगा कि वो न्यू पेंशन स्कीम से यूनिफाइड पेंशन स्कीम पे स्विच कर सकेंगे एक चार दो हज़ार पच्चीस के बाद में। इसमें अगर हम nagpur डिवीज़न की बात करें तो लगभग पंद्रह हज़ार लोगों में से बारह हज़ार लोग ऐसे हैं जो अभी फ़िलहाल एनपीएस स्कीम के अंतर्गत आते हैं। तो लगभग 80 परसेंट लोगों के लिए ये ऑप्शन रहेगा कि वो यूनिफाइड पेंशन स्कीम में स्विच कर सकेंगे। बहुत लंबे समय से ये कर्मचारियों की, यूनियंस की, एसोसिएशंस की डिमांड थी कि ओपीएस स्कीम वापस लाई जाए। उसी के तर्ज पे यूनिफाइड पेंशन स्कीम सरकार की तरफ से लॉन्च की गई है, जो निश्चित ही सभी सरकारी कर्मचारियों के लिए बहुत बहुत बेनिफिशियल होगी। धन्यवाद।
नमस्कार जी। भारत सरकार ने एक अभी जैसे कि आप सब लोगों को ज्ञात होगा एक यूनिफाइड पेंशन स्कीम लॉन्च की है जो कि सरकारी कर्मचारियों के काफ़ी हित में है। इसके अंदर रिटायरमेंट के टाइम पर 12 महीने की एवरेज सैलरी के बेसिस पर अश्योर्ड पेंशन की स्कीम है। 10 साल की मिनिमम सर्विस के बाद दस हज़ार प्रति महीना एक अश्योर्ड पेंशन की स्कीम है। 60 percent at the time of death of the employee there is an assured pension scheme. तो ये एक पेंशन स्कीम है जो कि सरकारी कर्मचारियों के बहुत हित में है और 1 अप्रैल 2025 से ये लागू होने के लिए निर्धारित की गई है। nagpur मंडल में रफली 12,000 एम्प्लॉयज़ हैं जो कि न्यू पेंशन स्कीम के इस समय मेंबर हैं और उनको भी ये एक ऑप्शन दिया जाएगा कि वो यूनिफाइड पेंशन स्कीम के प्रति के तरफ स्विच होना चाहें तो बिल्कुल स्विच हों। इसकी जो डिटेल्ड मोडालिटी है, उसका डिटेल्ड सर्कुलर है, वो कुछ दिन में आ जाएगा, तो जिसकी वजह से उसमें हम लोगों को सहूलियत मिलेगी कि उसको किस तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा सके। परंतु ये एक बहुत ही पॉजिटिव कदम है जो कि बहुत ही सारे ही सरकारी कर्मचारियों ने बड़े हर्ष और उल्लास के साथ इसका स्वागत किया है। बहुत बहुत धन्यवाद।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पांसी की रिपोर्ट।